Hello everyone, welcome to Splendid Moms. कैसे हैं आप सब? हिंदी में बच्चों को पहले स्वर और व्यंजन यानी कंप्लीट वर्णमाला सिखाते हैं, फिर दो अक्षर वाले शब्द, तीन अक्षर वाले शब्द सिखाते हैं, सो that बच्चा हिंदी रीडिंग करना स्टार्ट करे। उसके बाद हम सारी मात्राएं पढ़ाते हैं, सेंटेंसेस देते हैं हिंदी की। उसी दौरान यानी सारी मात्राएं सीखने के बाद बच्चों को कुछ और टॉपिक्स भी पढ़ाया जाता है फ्रॉम ग्रेड टू ग्रेड थ्री, जैसे कि संयुक्त अक्षर क्या होते हैं, संयुक्त व्यंजन, द्वित्व व्यंजन क्या होते हैं। तो ये तीनों टॉपिक्स के बारे में कि संयुक्त अक्षर क्या होते हैं, संयुक्त व्यंजन क्या होते हैं, द्वित्व व्यंजन क्या होते हैं, ये टॉपिक्स के बारे में हम डिस्कस करेंगे इस वीडियो में। चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले है यहाँ संयुक्त अक्षर। संयुक्त अक्षर, संयुक्त का जो इंग्लिश मीनिंग है वो होता है कॉम्पोजिट। कॉम्पोजिट मतलब mixture of two things, two और मोर थिंग्स, यानी संयुक्त अक्षर ऐसा अक्षर जो दो अलग अलग अक्षरों को मिलाकर बनता है। हिंदी की जो व्यंजन है कक्का गग्गा ना, उसमें चार संयुक्त अक्षर होते हैं, वो है क्ष, त्र, न्या और श्र। ओके, क्ष, त्र, न्या और श्र, ये जो चारों अक्षर हैं इनको संयुक्त अक्षर कहा जाता है। अब ये बने कैसे हैं ये देखते हैं। मैंने कहा ना कॉम्पोजिट, संयुक्त, यानी ऐसा अक्षर, संयुक्त अक्षर ऐसा अक्षर जो दूसरे अक्षरों से, दूसरे व्यंजन के अक्षरों से बना हुआ है। सो क्ष होता है आधा का प्लस श, इन दोनों को जब आप मिलाओगे आधा का और श, ये बनता है क्ष। Then you have त्र, आधा त और र, त्र। ये जो नीचे मैंने लाइन दी है ये ऊ की, बड़ी ऊ की मात्रा नहीं है। जब आप हिंदी में आधा व्यंजन लिखना चाहते हो, आधा अक्षर लिखना चाहते हो, आप नीचे इस तरह से लाइन देते हो। तो क क्ष इज क्ष, त आधा त एंड र इज त्र। इसी तरह ज्ञ बनता है आधा ज प्लस न्या से, ज्ञ। देन यू हैव श्र, श्र बनता है आधा श और र से, श्र। सो क्ष, त्र, न्या और श्र। वर्ड्स यहाँ पे इस तरह के हैं। क्ष, क्ष के शब्द है क्षमा, रक्षा, पक्षी। त्र, पत्र, मित्र, पुत्र। ज्ञा, आज्ञा, ज्ञान, विज्ञान।
श्र, श्र से बनता है श्रम, श्रीमान, आश्रम। बच्चों को ये टॉपिक ग्रेड टू ग्रेड थ्री में पढ़ाते हैं, जहां पे उनको ये जो चार संयुक्त अक्षर है वो इंट्रोड्यूस करते हैं। एग्जाम में भी आ, कभी पूछा जाता है कि संयुक्त अक्षर क्या है, या फिर कौन से अक्षरों को संयुक्त अक्षर कहा जाता है, या फिर क्ष जो संयुक्त अक्षर है उसके कुछ शब्द लिखे, इस तरह से बच्चों को क्वेश्चन पूछा जाएगा। Then we have the other two topics, samyukth vyanjan and द्वित्व व्यंजन। संयुक्त, मैंने कहा संयुक्त कॉम्पोजिट मतलब मिक्सचर ऑफ टू लेटर्स। तो संयुक्त व्यंजन जो है दो अलग अलग व्यंजन को जोड़ने पे बनता है, यानी दो व्यंजन जो कक्का गग्गा हमारे व्यंजन है ना, अक्षर है ना, किसी दो अक्षर को जब आप मिलाकर लिखते हो उसको कहते हैं संयुक्त व्यंजन। एग्जाम्पल यहाँ पे आप देख सकते हैं, आधा छा और छ, छ देखिए ये दोनों अलग अलग है, अलग अलग व्यंजन मैंने लिखा तो अलग अलग व्यंजन, अलग अलग अक्षर, च छ, आधा चा और छ बनता है छ। इसका एग्जाम्पल है मच्छर। तो ये जो बीच में आधा चा और छ दो अलग अलग व्यंजन को मिलाकर आप एक साउंड बना रहे हो, इसको संयुक्त व्यंजन कहते हैं। इसी तरह से आधा का और ख बनता है ख, मक्खन, मक्खन। इसी तरह से आधा पा और या बनता है प्या। वर्ड इज एग्जाम्पल प्यार। देन आधा सा और त, स्त, स्त, रास्ता, रास्ता। ओके, सो इसको कहते हैं संयुक्त व्यंजन। संयुक्त व्यंजन बनता है दो अलग अलग व्यंजन को जोड़ने से। देन यू हैव द्वित्व व्यंजन, आधा दा और व है ये, तो इसको पढ़ेंगे द्वि, द्वि, देन आधा ता और व, द्वित्व व्यंजन। अब द्वित्व मतलब दो, दो एक जैसे व्यंजनों को जोड़ने से बनता है द्वित्व व्यंजन। संयुक्त में आप अलग अलग अक्षर को जोड़ेंगे, अलग अलग व्यंजन को जोड़ेंगे, वेरएज द्वित्व में आप एक जैसे व्यंजनों को जोड़ेंगे, जैसे कि आधा का और क बनेगा क, चक्की इज द एग्जाम्पल. इस तरह से आधा ता और त बनेगा त, पत्ता। देन आधा न और न बनेगा न, गन्ना। इसी तरह से आधा छ और पूरा छ मिलाकर बनेगा छ, सच्चा। इस तरह से। सो ये है संयुक्त व्यंजन जो है अलग अलग व्यंजन से बनता, और द्वितीय व्यंजन जो है दो एक जैसे व्यंजनों को मिलाकर बनता। सो यहाँ पे आप एग्जाम्पल से क्लियरली समझ सकते हैं कि किसको क्या पढ़ना है।
तो यहाँ पे ये एग्जाम्पल्स के साथ आप क्लियरली समझ सकते हैं कि संयुक्त व्यंजन किसे कहते हैं और द्वित्व व्यंजन किसे कहते हैं। दोनों में भी दो दो व्यंजन जोड़े जाते हैं, बट संयुक्त में आप दो अलग अलग व्यंजन को जोड़ेंगे, दो अलग अलग अक्षर को जोड़ेंगे। द्वित्व में आप सेम यानी दो सेम व्यंजन दो सेम अक्षर को जोड़ेंगे, इस तरह से। सो, ये तीनों टॉपिक संयुक्त अक्षर, संयुक्त व्यंजन और द्वित्व व्यंजन बच्चों को ग्रेड टू या ग्रेड थ्री में पढ़ाया जाता है आफ्टर इंट्रोड्यूसिंग मात्रा। इसकी नॉलेज होना जरूरी है, जब बच्चे पढ़ रहे हैं उनको पता होना चाहिए कि वो क्या पढ़ रहे हैं। और संयुक्त अक्षर चार होते हैं जो अभी मैंने आपके साथ शेयर किया, क्ष, त्र, ञ और श्र। सो ये था आज का वीडियो। आई होप आपको ये वीडियो हेल्पफुल लगा। हेल्पफुल लगा तो जरूर लाइक करें, शेयर करें और चैनल पे नए हैं तो जरूर सब्सक्राइब करें। Happy parenting from Splendid Moms.
Happy parenting from Splendid Moms. Give us a thumbs up if you like the video, subscribe to our channel and hit the bell icon to get the notifications of our latest videos.